चुरवात करते हैं एक नई कहानी की जिसका नाम है कुछ रिष्टे बहुत मीठे होते हैं बस बाते ही कड़वी होती हैं बहु कहा मर गई अंदर से अवाज आई जिन्दा हूं माजी तो फिर मेरी चाय क्यों अभी तक नहीं लाई कब से पूजा करके बैठी हूं ला रही हूं माजी बहु चाय के साथ भजिया भी ले आई सास ने कहा तेल का खिला कर क्या मारोगी बहु ने कहा ठीक है माजी ले जाती हूं सास ने कहा रहने ते अब बिना दिया है तो खा लेती हूँ सास ने भजिया उठाई और कहा कितनी गंदी भजिया बनाई हैं तुमने बहू मा जी मुझे कप्रे दोने हैं मैं जाती हूँ बहू दर्वाजे के पास छिपकर खड़ी हो गई सास बजिया पर तूट पड़ी और पूरी बजिया खतम कर दी बहू मुस्कुराई और काम पर लग गई दोफैर के खाने का समय हुआ सास ने फिर आवाज लगाई कुछ खाने को मिलेगा बहू ने आवाज नहीं दी सास फिर चिल्लाई भूके मारोगी क्या बहू आई सामने खिचड़ी रग दी सास गुस्से से ये क्या है मुझे इसे नहीं खाना ले आओ बहू ने कहा आपको डोक्टर ने दिन में खिचड़ी खाने को कहा है खाना तो पड़ेगा ही सास मू बनाते हुए हाँ तू मेरी मा बन जा बहू फिर मुस्कुराई और चली गई आज इनके घर उजा थी बहू सुबा चार बजे से उठ गई पहले स्नान किया फिर फूल लाई, माला बनाई रसोई साफ की पकवान और भोज बनाया सुबा के दस बज गए अब सास भी उठ चुकी थी बहू अब पंडिक जी के साथ भगवान के वस्तर त्यार कर रही थी आज ओफिस की छुटी भी थी उनके पती भी घर पर थे उजा शुरू हो गई सास चिलाती बहू ये नहीं है वो नहीं है बहू दोड़ी दोड़ी आती और सब करती अब दोफैर के तीन बज गए थी आरती की तैयारी चल रही थी पंडिक जी ने सब को आरती के लिए बुलाया और सब के हातों में थाली दी जैसे ही बहू ने थाली पकड़ी थाली हातों से गिर पड़ी शायद भोज बनाते हुए बहू के हातों में तेल लग गया था जिसे वो पोचना भूल गई थी सारे लोग तरा-तरा की बाते करने लगे कैसी बहू है कुछ नहीं आता एक काम भी ठीक से नहीं कर सकती ना जाने कैसी बहू उठालाये एक आरती की थाली भी सबाल नहीं सकती उसके पती भी गुसा हो गए पर साथ चूप रही कुछ नहीं का बस यही बोल के छोड़ दिया सीख रही है सब सीख जाएगी दीरे-धीरे अब सब को खाना परोसा जाने लगा बहू दोड़-दोड़ के खाना देती फिर पानी लाती करीब सतर असी लोग हो गए थे इधर दो लोकर और बहू अकेली फिर भी वहां सारा काम बहुत ही अच्छे तरीके से करती अब उसकी सास और कुछ आस परोस के लोग खाने पर बैठे बहू ने खाना परोसना शुरू किया सब को खाना दे दिया गया जैसे ही पहला निवाला सास ने खाया तुमने नमक ठीक नहीं डाला क्या एक काम ठीक से नहीं करती पता नहीं मेरे बाद कैसे ये घर समा लेगी आस परोस वालों को तो जानते ही उना साभ बस वो तो बहाना धूंडते है नुक्स निकालने का फिर वो सब शुरू हो गए ऐसा खाना है ऐसी बहु है ये वो वगहरा वगहरा दिन का खाना हो चुका था अब बहु बरतन साफ करने नोकरों के साथ लग गई रात में जगराता का कारेकरम रखा गया था बहु ने भी एक दो गीत गाने के लिए स्टेज पर चड़ी सास जोर से चिलाई मेरी नाग मत कटवा देना गाना नहीं आता तो मत गा वापस आजा बहु मुस्कुराई और गाने लगी सब ने उसके गाने की तारीफ की पर सास मू फुलाते हुए बोली इससे अच्छा तो मैं गाती थी जवानी में तुझे तो कुछ भी नहीं आता बहु मुस्कुराई और चली गई अब रात का खाना खिलाया जा रहा था उसके पती के ओफिस के दोस्त साइड में ही ड्रिंक करने लगी उसका पती चिलाता थोड़ा बर उदर आखिर में उसके पती की शराप गिर पड़ी उसके एक दोस्त पर और बोटल तूट गई पती ने गुस्से में दो जहापर अपनी पत्नी को लगाते हुए कहता है जाहिल कहीं की देख कर नहीं कर सकती तुझे इतना भी काम नहीं आता सारे लोग देखने लगे उसकी पत्नी रोते हुए कमरे की तरफ दोड़ी फिर उसके दोस्तों ने कहा क्या यार पूरा मूट खराब कर दिया यहां नहीं बुलाया होता हम कहीं और पार्टी कर लेते कैसी अनपड़ गवार बीवी ला रखी है तूने उसे तो महमानों की इज़त और काम करना तक नहीं आत तुमने तो हमारी बेज़ती करा दी अब आस पडोस की ओरतों को और बहना मिल गया था वो कहने लगी देखो क्या कर दिया तुमारी बहु ने कोई काम की नहीं है मैं तो कहती हूँ अपने बेटे की दूसरी शादी करा दो छुटकारा पाओ इस गवार से सास उठी और जाकर अपने बेटे को थपड मारा और कहा अरे नलायक तुमने मेरी बहु को मारा तेरी हिम्मत कैसे हुई तेरी तांग तोड़ दूँगी उसके बेटे को दोस्त कुछ कहने ही वाले थे कि उसकी माने गूरते हुए कहा चुप बिलकुल चुप यहां दारू पीने आये हो जबकि पता है आज पूजा है और तुमें पार्टी करनी है कैसे संसकार दिये हैं तुमारे माता पिता ने और किसने मेरी बहु को जाहिल बोला जरा इधर आओ चपल से मारूंगी अगर मेरी बहु को किसी ने शव्द भी कहा तो अरे पापी तुने उस लड़की को बस इसलिए मारा कि तेरी शराब तूट गई पापी वो बच्ची सुबह चार बज़े से उठी है घर का सारा काम कर रही है ना सुबह से नाश्ता किया ना दिन का खाना खाया फिर भी हसते हुए सबकी बाते सुनते हुए ताने दोस्तों को वो अच्छी नहीं लगी जूते से मारूगी तेरे दोस्तों को जो कभी उन्होंने ऐसा कहा उसके दोस्त चुपचाख वहां से ठिसक लिए अब सास बहु के कमरे में गई और बहु का हाथ पकड़ कर बाहर लाई सब के सामने कहने लगी किसने कहा था अपनी बहु को घर से निकाल के दूसरी बहु ले आना जरा सामने आओ कोई सामने नहीं आया फिर सास ने कहा तुम जानते भी हो क्या इस लड़की के बारे में ये मेरी मा भी है पेटी भी मा इसलिए मुझे गलत काम करने पर डाटती है पीछे और तुम कहते हो दूसरी बहु ले आओ य अब पिछले हफते ही तुमें मिया वीबी भूके छोड घूनने चले गए थे मेरी इसी बहु ने साथ दिनों तक तुमारे घर पर खाना पानी यहां तक की तुमारे पैर दबाने जाती थी और तुम इसे जाहिल बोलती हो जाहिल तो तुम सब हो जो कोईले और हीरे में फर की यह मेरी बहु नहीं मेरी बेटी है बहु सिस्कियां लेते हुए फिर कमरे में चली गई सास ने एक प्लेट उठाई और भोजन परोसा और बहु के कमरे में खुद ले गई सास को भोजन लाते देखा तो बहु ने कहा अरे माजी आप क्या कर रही हो मैं खुद ले लेती स सास ने प्यार से ताना मारते हुए कहा डर मत इसमें जहर नहीं है मार नहीं डालूंगी तुझे तुझे नई सास चाहिए होगी पर मुझे अभी भी तू ही मेरे घर की बहु चाहिए बहु ने अपनी सास को रोते हुए गले से लगा लिया सास भी रोती पहली बार और कहा चल खाना खाले फिर मजाग करते हुए कहा फिर मेरे पैर दबाने चले आना और ये खयाल मन में मत लाना कि सास पैर बोलती है किसी दिन मैं इसका गला दबा दू क्योंकि कभी मैं भी यही सोचती थी दोनों हूँ भसने लगे इसलिए कहा है कि कुछ रिष्टे बहुत मीठे होते हैं बस बाते ही करवी होती है तो इसी के साथ मैं आपसे विदा लेती हूँ फिर मुलाकात होगी एक नई कहानी के साथ तब तक के लिए बाए ताटा टेक केर